अच्छाने कितने लोगों को meditation करना कितनों ने try किया है? कभी नगभी meditation करने का सब ने try किया है कितने लोग जुट बोल रहे हैं ऊपर रखो अच्छा almost सब ने try किया है लेकिन उसके बाद में किसी को मुश्किल लगा होगा, किसी को असान तो कितने लोगों को meditation करना सच बोलना यह नहीं कि यहाँ पर सिर्फ बोलना है कि असान है कितने लोगों को अभी आज की रेट में मुश्किल लगता है meditation करना कितने लोगों को असान लगता है, असान मतलब कि वो एक गंटे तक बिना कुछ करें, यहाँ पर पूरे दुनिया meditation एक रास्ता है सिर्फ यह समझनेगा कि किस तरीके से इस past को और future को छोड़ना है जिसकी पकड़ में अभी हम है और जब चाहें अपनी मर्जी से इसको पकड़ना है सबको पता है कि meditation करना अच्छा होता है सबको पता है फिर हम क्यों नहीं करते हैं क्या वजय है कि हम meditation नहीं करते हैं बोर हो जाते हैं let's give a big hand for this guy कितने लोगों को meditation बोरिंग लगता है करना क्या कर रहे हैं एक दिन करा दो दिन करा बहुत अच्छा लगा लेगा उसके बाद में क्या कर रहे हैं यह भी करने वाला काम है यह सचा बाद जाओ खेलो कुदो खाओ प्यों मस्त रहो यह एक myth है कि meditation boring है लेकिन इस myth के पीछे एक सच्चाई छुपी है कि meditation करने के हजार रास्ते हैं उन रास्तों में से 99% boring है लेकिन 1% ऐसे भी है जो बिल्कुल भी boring नहीं है इंट्रेस्टिंग है एक्साइटिंग है खेल है मजा है मस्ती है नशा नहीं कहूंगा उसको नशा तो ज़्यादा हो जाए तो अगर meditation जो boring है अभी आपने कहा किसी तरह से वो interesting हो जाए तो क्या होगा? meditation का मतलब यह नहीं है कि आदमी बेकार हो जाए या लाश बन जाए जा करके बैठ जाए यह नहीं है meditation लोग इसका मतलब यह निकाल लेते हैं क्योंकि कुछ बेवकुफ लोग जो meditation को समझी नहीं पाए जिनको meditation से ही प्यार हो गया जब की आपको कुछ करने से attachment हो गई या कुछ ना करने से attachment हो गई आप समझ जो आप गलत ट्रैक पे हो अब और कोई पॉइंट कोई रहे गया है कि क्यो नहीं करते है meditation अम सब की आद्टे बहुत खराब है जब तक do or die नहीं होता हम कोई भी काम नहीं करते है क्लियर है उसको मुठा करके साइड में रखते है और जब तक वो अरजेंट ना बंजा है वो उसको नहीं करते ऐसे होता है हर काम के अंदर तो अब मैं एक sense of urgency क्रियेट करता हूँ आपके अंदर आप जिंदगी में जो कुछ भी कर रहे हो जो कुछ भी वो क्यों कर रहे है इस दुनिया की problem ही यही है कि वो यह समझ रहे है कि जब मुझे यह मिल जाएगा तो मुझे खुशी मिल जाएगी जब तक पैसा नहीं है तब तक पैसा ही problem है कि पैसा मिल जाएगा तो मुझे खुशी मिल जाएगी पैसा मिल गया उसके बाद में जब मैं इस पैसे से ये सब चीज़े बना लूँगा तो मुझे खुशी मिल जाएगी जब ये सब चीज़े बन गई अब क्या करूँ अब तो खाली हो गया अब मैं ये कर लूँगा तो मुझे खुशी मिल जाएगी ये भी कर लिया, अब क्या करूँ अभी भी खुशी नहीं मिल रही, अच्छा शायद मैं मेडिटेशन कर लूँगा, तो मुझे खुशी मिल जाए थी, Meditation भी कर ली खुशी नहीं मिली अब क्या करोगे क्या करोगे कुछ नहीं करना खुशी यहीं है कल में है ही नहीं ये भी अपने हमें ट्राप है मैं खुश हो जाओंगा तो मुझे खुशी मिल जाएगी खुश हो जाओंगा यहाँ है और खुशी यहाँ है अब मैं आपको सीधा पॉइंट पर आता हूँ बताता हूँ अब एग्जाक्ली आपको करना क्या है जो टेक्नीक है अब हम उसकी बात करते हैं आपको जो मिले हैं आपको लगाने है अभी इस समय अगर आप मुझे वीडियो में देख रहे हैं तो इयर प्लग्स आपको किसी भी कैमिस शॉप में मिल जाएगे अपने घर के पास में आप जाएगे यह 15 रुपे के मिलते हैं विच यू किन बाइट फ्रॉम एनिवेर और यह बहुत जरूरी है इस मेडिटेशन को करने के लिए जिसकी मैं बात कर रहा हूँ वो क्यों है वो मैं अभी आपको बताता हूँ लेकिन यह बहुत जरूरी है इस इन केस आपको यह कहीं नहीं मिलते वैसे तो मिल जाएंगे अगर कहीं नहीं मिलते तो आप इसकी जगे पर अपने mobile के earphones लगा सकते हो लेकिन उससे जो noise है वो पूरी तरीके से खतम नहीं होती शोर बंद नहीं होता और दूसरा आप cotton लगा सकते हो लेकिन उसकी भी effectiveness इतनी ज़्यादा नहीं है तो ideally मैं suggest करूँआ कि आप इसको कहीं से भी purchase कर सकते हैं एक पर दिखाएंगे मैं को कहा है वो यह है जो एक 3M company का है और ऐसी और भी कई company इसके आते है अब सबसे पहला step क्या है meditation के अंदर के बैठना कैसे है अब इसमें वो बड़े-बड़े myth है ऐसे बैठो ऐसे बैठो वो अच्छा है वो बुरा है सब अच्छा है जब तक कि आपकी back सीधी है और चेर पे बैठकर के meditation करने में कोई problem नहीं है सीधा सा funda है कोई भी pose अगर आपको uncomfortable लग रहा है उसमें भूल के भी meditation मत करो क्योंकि अगर आपको वो uncomfortable लगेगा तो आपका ध्यान दर्द की तरफ चला जाएगा तो आपको क्या करना है कोई भी comfortable pose चूस करना है अगर कुरसी पे आप बैठे हो हलका सा आगे आजाओ हलका सा ज्यादा भी नहीं हलका सा आगे तो बैठ अपने आप सीधी हो जाएगा गर्दन सीधी होनी चाहिए ऐसे नहीं होनी चाहिए ऐसे नहीं होनी चाहिए ठीक है हलकी सी टकडेन होनी चाहिए गर्दन और जो आखे हैं जब बंद हो गई तो बंद होने के बाद में आपको ना नीचे देखना है ना बहुत उपर देखना है कुछ लोग बोलते हैं कि जब मैंने meditation किया तो मेरे यहाँ पर बहुत तेज़ दर्द हुआ कितने लोगों ने इसको experience किया है दर्द हुआ, यहाँ पर दर्द होता है अब आगे भढ़ते हैं आप बैठ गए और सबसे पहले दस breath लेनी है दस सांसे लेनी है गहरी जब भी आप सांस छोड़ोगे उसके साथ मैं 10 को जोड़ो फिर अगली सांस छोड़ी तो 9 को जोड़ो, लेकिन मन में बोलना है मुह से नहीं बोलना मतलब कि अगर आपने ऐसे किया तो 10 और बोलना भी ऐसे हैं मन में तेज शीक करके नहीं जैसे मन में भी कई तरीके होते हैं बोलने के 10 9 अमरीशपुरी की तरह नहीं बोलना अराम से जैसे कोई विस्पर कर रहा है आपके कानों में मालब भूत थीरे से अपने आपको बिलकुल थीरे बोल रहих और जैसे यसे नीचे या रहे हैं मे अपनी बोडी को मैंड को रिलाक्स करते चले आना नोड करना किस तरीके से चीजसे रिलाक्स हो रहे है मालब're again करने की कोशिश नहीं करनी automatically वो चीज़े होती चली जाएंगी तो 10 से आप गए 9 पे 9 8 और 0 तक जाना है जब तक आप 0 पे जाएंगे आप देखेंगे automatically जो आपका mind है वो ब्लैंक हो गया लेकिन यह end नहीं है meditation के कहीं आप सोचो बस यही था यार अब यहां से खेल शुरू होता है अब बड़े ध्यान से समझना जो चीज मैं बोलने वाला हूँ इस दुनिया में दो तरह की आवाजे है एक वो जो बहार से आ रही है जैसे AC की आवाज आ रही है सब को भी मेरी आवाज आ रही है यहां पर भी हलका सा ठक ठक हुआ हाई सुनो बहार यहां पर कौन कौन से आवाजे आ रही है अभी सबने बोला आवाज हुई यह बहार की आवाज है हमें पता है सबको बहार की आवाज क्या है कुछ आवाजे हमारे अंदर है कुछ आवाजे हमारे अंदर है जिसमें से कुछ आवाजों को आप जानते हो और कुछ को नहीं जानते हो उनको जानना है अंदर की आवाज कौँ सी है? कोई पताएगा? Example Heartbeat और अंदर की आवाज कौँ सी है? सांसों की आवाज ऐसे ही अंदर और भी बहुत सारी आवाजे हैं जिसके बारे में आपको पता ही नहीं वो आप पकड़ोगे कैसे? जब आपने कान में लगा लिया और लगाने के बाद में भार से आवाज आनी बंद हो गई तो इसका मतलब कि जो भी आवाज आ रही है वो? अंदर से आ रही है तो automatically आपका ध्यान उन आवाजों की तरफ चला जाएगा आपको लगाना ही नहीं पड़ेगा धीरे धीरे आपको दिल की धड़कन सुनाई देने लग जाएगी धीरे धीरे इन आवाजों के साथ में आप देखोगे पीछे से एक आवाज आ रही है इन आवाजों के पीछे पीछे मतलब ऐसे भूत नहीं है कोई इन आवाजों के पीछे एक और बारीक आवाज है मतलब आवाज धीरे धीरे पतली होती चली जाएगी हमारा माइंड किस तरीकी से काम करता है जो सबसे भारी आवाज होती है उसको हम जल्दी सुन लेते हैं जो सबसे हल्की आवाज होती है वो खो जाती है वो खो जाती है वो गयर हो रहा है ऐसा नहीं है मैं बोल नहीं रहा था मैं बोल रहा था ऐसा नहीं आप सुनने ही सकते थे आप सुन सकते थे, लेकिन हमारी habit क्या है? हम पतली आवाजों को छोड़ देते हैं, हमारा ध्यान सिधा बड़ी आवाजों की तरफ सला जाता है, इसमें आपको थोड़ा सवा उल्टा करना है, आपको क्या करना है? पहले आपने breath की आवाज को सुनना शुरू किया, सुनते सुनते आपको इसके पीछे से, इस breath के पीछे से एक पतली सी आवाज सुनाई देगी, वो पता है कैसी होगी? हो सकता है किसी को जिंगूर की आवाज सुनाई दे, जैसे कभी किसी के साथ में हुआ है कि हम किसी hill station पे गए और वहाँ पर लेटे हुए और एकदम से जिगूर की अवाज आ रही है कान के अंदर सुना है या दिवाली के टाइम पे एक बम फट जाता है हमारे कान के पास में तो क्या होता है किसी को हो सकता है पानी गिरने की अवाजे आए जरने की अवाजे आए किसी को हवा की अवाज आए किसी को शंक की अवाज आए ऐसा लगए है कान के अंदर कहीं पर शंक बज़ रहा है अब ये आप नहीं भी चाहोगे अब देखो meditation में और इसमें क्या फरक है अब तक की आपने जितनी भी meditation करेगी और उसमें वहाँ आपको अपने ध्यान को लगाना पड़ रहा था ध्यान से समझने है इस पॉइंट को बहुत माइनर सा फरक है लेकिन ही major difference लेकर की आने वाला है और सब meditation techniques में आपको अपने ध्यान को कहीं लगाना पड़ता है और ध्यान बार-बार भागता है कभी thoughts की तरफ, कभी आवाज की तरफ, कभी यहाँ, कभी वहाँ, कभी वहाँ, कभी वहाँ, होता है meditation कर रहे होते हैं, एक दम से आवाज आती हो अधर से अरे भाई, खाने में क्या बना है, सारी meditation भंग, गई ऐसे होता है, क्योंकि आप ध्यान को वहाँ रोकने की कोशिश कर रहे हो और ध्यान को रोकना, जब तक कि आप पूरे तरीके से नहीं समझ जाते हैं, कि ध्यान है क्या रोकना is next to impossible, आपके लिए तो ध्यान को रोकना नहीं है, बाकी जगे पर ध्यान को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हो धीरे धीरे धीरे, यहाँ पर आप क्या कर रहे हो जैसे ही ऐसी आवाजे आपको सुनाई देंगी, यह आपके ध्यान को अपनी तरफ खीच लेगी मतनलब समझ रहे हूँ? वहाँ पर आप अपने ध्यान को यहां रोकने की कोषिश कर रहे हो यहां पर ध्यान अटोमाटिकली एक दम रुख जाएगा एकदम स्थेर हो जाएगा जिसकी यह क्या हो रहे है? यह क्या आ रही है? एकदम से एक आवाज आएगी आप कोगे यह क्या है आप नहीं भी सुनना चाहोगे आपका ध्यान बार-बार उसकी तरफ जाएगा आपका ध्यान automatically center में आ जाएगा और आप देखने लग जाओगा इसको आपको कुछ नहीं समझ आएगा यह क्या हो रहा है देखो कभी भी note करना कि जैसे ही हम को कोई चीज नहीं समझ आ रही होती तो हमारा ध्यान present moment में होता है जब तक हमारे लिए कोई भी चीज नहीं होती है हमारा dhyan present moment में होता है किसी जगय पर जाओ पहली बार किसी हिल स्टेशन पर जाओ तो क्या होगा आपका ध्यान पूरे तरीके से वहाँ पर है आप चीजों को अब्जर्व कर रहे हूँ ऐसे ही होता है एक एक चीज को देख रहे हो बड़े जान से अरे ये क्या है अरे वो क्या है वो क्या है तीसरी बार जाओ क्या होगा पांची बार जाओ क्या होगा आप वहाँ बैठे होगे लेकिन अपने काम कर रहे होगे माइंड के अंदर अपने काम के बारे में सोच रहे होगे आफिस के बारे में सोच रहे होगे ऐसे होता है हर एक चीज के अंदर ऐसी होता है अगर आप जाहान से उसको अब्जर्व करने की कोशिश करोगे कि जब भी कोई चीज ऐसी होती है जो हमें समझ नहीं आती जो हमारे समझ से बाहर होती है तो हम सेंटर में आ जाते हैं समझ ही नहीं आ रही क्या करें कुछ करने को है नहीं अगर आपको समझ आ गई समझ कहा आएगी अगर memory में कोई चीज पड़ी हुई है और आपको समझ आ गई तो आप एकदम से उसमें language में convert कर दोगे आपने एक ट्रक की आवाज सुनी और आपको सुनाई दे गई तो आप क्या कोगे अरे ट्रक की आवाज है ठपा गया माइंड के अंदर conversation चुरू हो गई पट अगर अंदर से आपको ऐसी आवाज आई जो आपको समझ ही ना है मैंने आपको सिर्फ हिंड दिया है कि ऐसी आवा आप सेंटर में आगए आप चीजे जैसी है वैसी आपको दिखने लग जाएंगे इसको अगर मैं आपको थोड़ा सा टेक्निकली बताओं फिर उसके आगे और आपको क्या करना है बस एक चीज चोटी सी रह गई है कि जो भी आवाजे आएंगी ना उसको राइट साइड से आप जाएंगे और जैसे जैसे आप मेडिटेशन में और गहरे जाते चले जाओगे अंदर जाओगे तो इस सारी आवाजे सेंटर में आजएगे दीरे दीरे और फिर एंड में आपको एक जो लास्ट गोल है इसका वो रिलाइस हो जाएगा और वो हो सकता है किसी को दस दि जिसकी कोई हदे नहीं है बिना किसी आहट के जिसमें कोई आहट नहीं है एक हाथ की ताली आपने दो हाथ की ताली सुनी होगी कि उसकी आवास कैसी होती है सोचो एक हाथ की ताली कैसी होगी उसकी आवास वो सनाटे की आवास है उस आवास को आपको सुनना है सुन क्यों न आप शान्त हो जाएगा, mind शान्त होगे आप automatically center में आजाओगे कुछ करने को नहीं रह जाएगा, लेकिन सुन क्यों नहीं पारे बीच में shore है बहुत shore है जब हम बोलते हैं तो shore होता है सुनते हैं तो shore होता है तीसरे तरह का shore हो और है उससे पहले मैं आपको बता तो इन दोनों shore के लिए क्या किया है नंबर एक meditation के time पे आप बोलने ही रहे नंबर दो, जब आप सुनते हो shore होता है वो भी खतम हो गया इसके through, ear bud के through ये जो आपने ear plug लगाया, इससे क्या हुआ सुनना बन, ये वाला shore खतम बोलने वाला shore खतम एक तीसरे तरीके का shore है जिसको खतम करना है जो हर meditation का last goal है या most important goal है वो क्या है कि हम अपने अंदरी अंदर कुछ ना कुछ बोलते रहते कभी note किया है non-stop non-stop इसलिए stress हो रहा है for example, आप यहां बैठे होए हो और चौइस घंटे आपके कान में आ कर के कुछ बोलतार हूं अरे, क्या हुआ? वो किया क्या? अरे, वो काम करना है अरे, वो कही रहना जाए अरे, उसकी लास्ट डेट अगई है अरे, वहाँ पर वो बच्चों को आँ भी लेने जाना है यह दिक्कत हो गई किते लोगे मन में डाउट रहे कि क्यो उसननना है? इसावाज को, राइट साइड से क्यो सननना है? वो मैं अपको और सीन्टिफिकल ही बता देता हूं हमारी जो ब्रेन है वो दो पार्ट हैं दिवाड़िड है लेफ ब्रेन आट राइट ब्रेन दोनों आपस में connected हैं, लेकिन दोनों के functions अलग-अलग हैं. इसको logical brain बोलते हैं, इसको intuitive brain बोलते हैं, जहां intuition चलती है. आपका contact हुआ किसी चीज के साथ में, चाहे वो thought के साथ में हुआ, चाहे मेरे साथ हुआ, चाहे किसी आवाज के साथ में हुआ, जैसे ही हुआ, आपका आवाज आई, आपने immediately यहां पर conversation चुरू हो गई, अरे ट्रक की आवाज है, जैसी यह picture देखी, अरे कितनी खराब picture है, कोई बदबू आई, अरे बड़ी गंदी smell है, कोई अची smell आई, अरे वाँ, कितनी अची smell आ रही है, होता ऐसा, अंदर conversation चुरू हो जाती है, जैसी अंदर बातचीत चुरू हो जाते है, शोर शुरू हो जाते है, इस बातचीत को किसी तरीके से बंद करना है, अब scientifically उसका क्या तरीका है, जिस आवाज को आप right side से सुनते हो, उसकी processing हमारी left side की brain करती है, मनलब जो left side की brain है, वो right side के सारे functions को चलाती है, औ जैसी आपने right side से किसी भी आवाज को सुना, और एक ऐसी आवाज को, अब अगर मैंने right side से आपको एक ऐसी आवाज सुना दी जिसको आप अलोड़ी जानते हो, for example, मैंने यहाँ पर बोलना शुरू कर दिया, कोई भी ऐसा नाम जिसके एक form बनी हुई आपके mind में, राम, र राम की इमेज बन जाएगी, जैसी राम की इमेज बन जाएगी, क्या होगा, यहाँ पर बात्ची चुरू हो जाएगी, कि राम भगवान जय हो जय हो जय हो जय हो, कोई बुराई नहीं है उसमें, बट बात्ची चुरू हो जाएगी, हे बात्ची चुरू हो जाएगी, जैस mind blank हो जाएगा इधर वाले mind को कुछ नहीं पता क्या है बस यह पता है कि आवाज आ रही है वो alert हो गया इधर वाले mind को कुछ नहीं पता कि मैं क्या बोलूँ इसके बारे में तो वो चुप हो गया बिल्कुल आप automatically यहां से हट करके यहां आ गए सेंटर में आ गए आपका दिमाग बंद हो जाएगा meditation का बक्सत क्या है दिमाग ने दिमाग पूरे तरीके से बंद नहीं हो मतला दिमाग मरा नहीं है दिमाग ने बोलना बंद कर दिया और दिल खुल गया यह side जो है वो heart से connected है दिल बढ़ा होने लग जाएगा और mind छोटा होने लग जाएगा दीरे दीरे mind zero हो जाएगा heart बढ़ा होता हो जाएगा और सारा खेल दिल का है सारा प्यार यहां है compassion यहां है creativity यहां है सब कुछ यहां है peace of mind यहां है peace of mind क्या है और सोचो, अगर वो कुछ ऐसा हो, जिसके बारे में आप चाहो भी, तो जिन्दिगी में कभी जानी ना पाओ, तो क्या होगा? हमेशा के लिए माइन शांत रजाए. समझें, अब उससे कलेक्शन बन रहा है, जो मैंने कहा था? इंट्रस्टिंग है, क्योंकि कुछ नया है, बोरिंग नहीं है, क्योंकि कुछ नया है, एकसाइटिंग है, क्योंकि रोज कुछ नया है, ऐसी एक अवाज नहीं है, पूरा-पूरा म्यूजिक है, और यो पूरा संगीत है, एक सुर है अंदर, एक ऐसी दुनिया है जिसके बारे में आप सोच में नहीं सकते जब वो सुना ही देने लग जागा आपको धीरे दीरे आगे बढ़ने लग जाओगे और आगे कैसे बढ़ना है सबसे पहले सांसों को पकड़ा जो सबसे वो है उसको छोड़ा तो आप भी छूट गए आप भी नहीं होगे इसी आवाज को ओम बोलते हैं वो ओम की आवाज है सारे वेद ओम में से निकले हैं इसको बोलते हैं तो essence of all वेद इसलाम में जो सूफी लोग हैं सूफियों के अगर आप कभी भी गाना सुनोगे कुछ भी सुनोगे क्या बोलते हैं अल्ला हूँ अल्ला है मतलब के हूँ है ओम ए यू एम इसके बीच में क्या आया यू यू को अप कैसे बोलोगे हूँ कोई फर्क है इसलाम भी वही कह रहा है सूफी वही कह रहे है जो हिंदू कह रहे है बाइबल में भी यही कहा गया है इसी शब्द को हिंदी में बगवत जीता में क्या बोलते है अक्षर अक्षर मतलब कि अक्षर इंपरिशेबल जिसको मारा ना जा सके अक्षर अक्षर योग का पूरा पूरा एक चैप्टर है जिसके अंदर बिल्कुल क्लियर तरीके से बताया गया कि अक्षर क्या है जहां कृशिन भगवान इशारा कर रहे हैं उसकी तरफ कि वो मेरा परमधाम है अक्षर और वो ओम है जहां से सब निकले है वो हू है, वो राम है, वो रहीम है वो अल्ला है, वो जीजस है, वो क्राइस्ट है कुछ भी बोलते रहो, क्या फर्परता है कुछ भी बोलते रहो, सब उसी के नाम है उसी एक के नाम है इसी को नानक जी क्या बोलते है अपना एक उनकार बोलते है एक उनकार का मतलब क्या है कभी सोचा एक ओम का जो आकार है वो ही सत्य है बागी सब असत्य है और ओम क्या है निराकार है यही है तो सब एक ही चीज की बात कर रहे है अलग-अलग तरह से कर रहे हैं अलग-अलग तरह से पट मैं आपको शौटकट बता रहा हूँ एक है कि आप घूम-घूम-घूम करके वहां तक पहुचो एक है लास्ट में आप सीधा खट करके यहां पहुच जाओ जिसको सुनाई देना होगा सुनाई किसको देगा जिसका मन साफ होता चला जाएगा जिसके मन में जितना शोर होगा उसको उतना ही टाइम लगेगा इस ओम को सुनने में मतलब कि आप इसको जितना सुनने की कोशिश करोगे उतना ही लेट से नहीं देगा क्लियर हो रहा है मज सुनो, बोलो कि मैं नहीं सुनना चाहता, तब भी सुना ही देगा लियर हो रहा है? यह हमारे सुनने की कैपबिलिटी ही ऐसी है जो हमारी बोडी का औरगन सबसे पहले काम करना शुरू करता है मतला यह काम आज से नहीं कर रहे हैं जब पैदा भी नहीं होएते हैं तब से गर रहे हो तब से हम सुनना शुरू कर देते हैं यह औरगन हमारा सबसे पहले डेवलाप होता है सुनने का यह वाला जो है अंदर का और सबसे लास्ट में यह छोड़ता है क्यों बोलते हैं किसी नही सोचा इस इस दा हाईएट लेवल अपरीयर जिसकी में बात कर रहा हूँ प्रेयर हम क्या समझ रहा है मैं आपको स्ञेटिफिकली बताता हूँ यह समझते हैं जैसे मैं बच्पन में करता था में को प्रेयर अभी तक रटी हुई है जब मैं बच्मन में में को सिखाई थी कि हे बगवान मुझे बल दो, बुद्धी दो, आयू दो मैं कुब अच्छा लगा बनू, बढ़ाई में भी उशार बने अभी तक रटी हुई है ये प्रेयर इसको हम प्रेयर समझ रहें अरे ना भाई, ये प्रेयर नहीं है ये प्रेयर नहीं है इस फॉर्म प्रेयर क्या है? जब आप कुछ भी नहीं बोल रहें ना मू से, ना मैट से आप अपने आपको पूरी तरीके से सरेंडर कर दो तब जो होगा वो प्रेयर है तो कि जो आपको सुन रहा है वो कहीं बाहर नहीं है आपके अंदर ही है जैसे ही उससे कुछ मांगोगे आप उससे दूर हो जाओगे उससे कुछ मत मांगो वो सब जानता है उसको सब पता है उससे कुछ होगा नहीं कुछ मत भागो सब कुछ मिल जाएगा यह meditation है मतलब कि कुछ करना ही नहीं है अगर कभी experiment करना हो कभी experiment करना हो या खेलना हो क्योंकि मैंने का नहीं जादा seriously मतलो इंसे बात हो खेलो, खेलना हो खेलने का तरीका पता हूँ मतलब यह meditation क्या है सुनना ही तो है आप क्या गह रहे हो कि मुझे नहीं सुनना करो कोशिश ना सुनने की तब भी सुना ही देगा यह खेल है ध्यान भाहर जा रहा है ले जाओ भाहर experiment करो, देखो क्या होगा ध्यान भाहर गया जैसे ही आप इन अंदर की आवाजों को पहचान लोगे यह आवाज अपनी तरफ आपका ध्यान खीच लेगे आपको ध्यान यहां लाना नहीं बढ़ेगा दीरे-दीरे जैसे ऐसे आप meditation में गहरे होगे अपने आप यह खीचेगा आपको अपनी तरह अपने आप खीच लेगा अपने आप लाग करके यहां पे आपको कड़ा देगा जैसे ही आप कहीं जाओगे तो अब आपके पास में चोईस होगी आप यहीं रह करके आप यह भी कर सकते हो यह भी यह भी मतलब हजारों चीज़े कर सकते हो बिना किसी अपनों पाओगे उसके अंदर ही सब कुछ है उससे क्या होगा यह अंदर ओपन अप हो जाएगा अगर आप इसको इंसर्ट करेंगे तो यह नहीं होगा तो अब हम क्या करने वाले हैं बीस मिनिट के लिए अराम से बैठ करके पहले टैन ब्रेट्स होंगी उल्टी गिंती गिनेंगे जीरो तक खतम उसके बाद में ब्रीधिंग को नॉर्मल कर दिया और जो सुनाई दे रहा है अंदर से प्रस उसको सुनना है बाहर से अदर कोई आ थौट्स आये कोई बात नहीं आने दो अपने आप वो आवाज आपके अध्यान आपकी तरफ खीच लेगी अपने आप यहां ले आएगी आपको यह ली लाइट साफ बंद करवा दूँ अपने आप बताएगे अब आप बताएगे मेरे को आपका लोग को क्या क्या एक्सपीरिंस रहा है सबसे पहले तो कितने लोगों को सांसों के और दिल की धड़कन के अलावा कोई और आवाज भी सुनाई थी जो कि डियागे अशसे थी बार बार आप मेरिटेश्ण में जा रहे थे अप मेरिटेश्ण कर नहीं रहे थे आटोमाइटिक लिए और आथा सब कुछ बाकी सब आवाजे बंद हो गई थी मैं आपको तीनों स्टेजिस बता जेता हूँ क्या है इसकी पहली है कि जब कोई नहीं आ रही तो ब्रेट तो है ब्रेट भी तो आपके अंदर ही है ना ये भी उसी की आवाज है ये सांसे निकल कहां से रही है कभी सोचाए सांसे कहां से आ रही है कहां जा रही है अगर आपके अंदर से मैं सांसे निकाल लूँ पांच मिनिट के लिए क्या होगा ख़तम तो ये सांसे जहां से आ रही है और जहां जा रही है वही से ये आवाजे भी आ रही हैं और जा रही है सांसे उसका थोड़ा सा बड़ा रूप है जिसको आप अराम से सुन पा रहे हैं बाकी छोटे-छोटे हैं जो सुनना शुरू करेंगे दिर दिर सुनाई देगा जब तक कुछ नहीं सुनाई दे रहा सांसों को सुनना है इसके साथ में अपने आपको जोड़ करके रखो नहीं भी जोड़ना थोट्स के साथ में जाने दो जहां ध्यान दा रहा है जाने दो बाहर की आवास पर जाने दो अपने आप यांदर की आवाज आपको खीच लेगी इसमें इतनी पावर है, इतनी ज्यादा इसके अंदर अट्राक्शन है यह अपनी तरफ खीच लेगी आपको जिसको इसके आगे की कोई आवाज सुनाई दी जैसे कोई बता रहा है किसी को जिंगूर की सुनाई दी कितने लोगों दी? जिंगूर की आवाज सुनाई दी और कौन को थी आई? कोयल की आवाज आई तो आपको तो मज़े आगे होंगे है कोयल कुकु करें किसकी? हाँ, exactly जैसे एक light ऐसे होती है न? बुचती है, जलती है जैसे तारे हम देखते हैं आस्मान में तारे कैसे लगते है को ध्यान से आप देखो कि ऐसा लगता है जल रहे हैं, बुच रहे हैं, बुच रहे हैं तो ये और आवाज थैसे होगी तारो के जैसे होगी बीज-بीज में आएगी, जाएगी और कई बार क्या होगा, आप सांसों के बाद में एक आवाज आपको सुनाई दी जिंगूर की उसके बाद में और पतली एक आवाज आईगी वो आई और एकदम से चली गी और जिंगूर की आगई उसके अंदर से आपको जलक दिखी एक confession है which is very important लोग ये तो बता देते हैं कि meditation सब को करना चाहिए हर चीज़ का plus minus होता है तो meditation का भी एक plus minus है तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि meditation का minus क्या है meditation सिरफ एक tool है, एक हतियार है वहां पहुचने का या ये कहो कि एक नाव है जो आपको पार लगा देगी लेकिन अगर आपने उस पार होने के बाद में उस नाव को नहीं छोड़ा तो उसका कोई इलाज नहीं है एक दिन ऐसा आएगा जब आगे बढ़ते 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 कोई अंत नहीं है जब इसको जान लिया तो बस यहां पर गढ़ना है दूसरा कनफेशन विच इस अगेन वेरी वेरी इंपोर्टन हो सकता है आप मेंसे कुछ लोगों का काम ऐसा होगा जो और मैं इसको मजाख में नहीं बोल रहा हूं कि हो सकता है आपका काम ऐसा हो जहां पर के बिना गुस्से के बिना गुस्सा किये आप काम करी नहीं सकते है ऐसे भी कुछ लोग है और जब मैंने उनकी प्रॉब्लम को समझा तो मैंने तो मेरे को तो वो समझ नहीं आई लेकिन मुझे लगा कि नहीं यार शायद वो बंदा अपनी जग आपर ठीक है जैसे मेरे एक अंकल है, मैंने उनसे पूछा, मैंने का यार आप हमेशा गुस्से में क्यों रहते हो क्योंकि मैं observe करता रहता हूं लोगों को, तो उनकी जो आखे हैं, eyebrows हमेशा ऐसे रहती है और बात बात पर जैसी कोई बात ऐसी मेरे मुझे निकलती है, जो उनको ठीक नहीं लगती, उनकी नाप फूलने लग जाती है हसता है, मैंने उनको कभी देखा नहीं तो इस तरह के expressions देख करके मैंने उनसे पूछा, मैंने का कि अंकल चक्कर क्या है, आप हमेशा गुसे में क्यो रहते हो कहते है बेटा मेरा काम ही ऐसा है, मेरी आदत हो गई, मेरा काम ही ऐसा है, अगर मैं गुसा ना करूँ अपने आदमियों पर, उनकी factory है कहते हैं कि अगर मैं गुसा ना करूँ अपने आदमियों पर, चार गालिया ना दू उनको, और पीं करके उन्हों दो चार गालिया दी, जब तक उन डैश डैश को ये ना किया जाए, तब तक कोई काम करके राजी नहीं है हो सकता है वो अपनी जगे ठीक हो, और अगर आपको भी ऐसा लगता है कि बिना गुसे के आपका काम नहीं चलने वाला, आपकी factory नहीं चलने वाली, तो प्लीज भाई, meditation मत करना गुसा खतब हो जाएगा, नहीं किया जाएगा मुझे कई वार अपने में बड़ी हसी आती है कुछ ऐसी situations होती है, जहां पर गुसा करना चाहिए पर एक्जामपल वो factory वाला, वो जो मेरे अंकल है, वो क्या करते हैं, कि अगर उनकी factory में कोई दंग से काम ना करें तो उस पर गुसा करते हैं, उसको गालिया निकालते हैं आज मैं honestly बता रहो, मैं सिरे बोल नहीं ना अंदर तक इस बात को जानता हूँ मेरी factory होगे न, उसमें आग भी लग जाएगी तो मुझे असी आएगी मुझे फर्क नहीं पढ़ने हाला, मैं सीधा पुछे को, हाँ भाई, फाइबर गेट को बलाया गया कोई बात नहीं बुझा लो, नहीं बुझती तो चलने दो, कोई नहीं दूसरी बैटरी को जा लेगे आए गा ही नहीं तो गलत, आप चाहोगे भी तो आप किसी के साथ में गुसा नहीं कर सकते हैं तो यह है पहली काटेगरी, दूसरी काटेगरी है कि हो सकता है आपका काम ही ऐसा हो जहां पर आपको लोगों को जूट बोलना पड़ता या धोका देना पड़ता ऐसे बहुत काम है आज के टाइम में, बहुत काम है और यहाँ पर भी पता नहीं ऐसे कितने लोग बैटे होगे for example, जब तक आप जूट बोलोगे ही नहीं तो आपका माल बिकेगा ही नहीं और जूट भी ऐसा जिससे सामने वाले का नुकसान है एक जूट ऐसा है जिससे सामने वाले का कोई नुकसान नहीं है वो तो आप बोल लोगे, वो तो मैं भी बोलता हूँ कही बार, जिसमें सामने वाले का नुकसान नहीं है, तो आप ये नहीं कि आप सत्यवादी हरीश चंदर बन जाओगे, लेकिन अगर आपको पता होगा, कि आपका ये जुट बोलने से, for example, एक बिल्डर है, उसके आप फ् पाओगे, खतम हो जाओगे आप, आप जुट बोली नहीं पाओगे, आप उसका बुरा कर नहीं पाओगे, दूसरी तरफ से कोई आगर कि अगर आपका भी बुरा करेगा, तो आप शांती से बैठ कर के, उसके लिए अकेले में बैठ कर के, हो सकता है उस टाइम पे थोड़ गला पर ऑजाम mistake, मैं आपका कजाए अ बजखान हो, आपका ब्रचे काँ खाना हला, अब इसके में यह नहीं होता है, अभर में नहीं होता, जजच करने वाला, लेकिन अगर आपका यह काम है, तो भाई, भूल करके भी, मेडिटेशन, तो मत करना, मत करना सच बता रहा हूँ मैं भूल के भी मत करना मुर्गा आप काट रहे होगे न उसकी आखों में अरे एक बार अगर आपने उसकी आखों में देख लिया न आप रूने लग जाओगे क्या काटोगे उसको आप बंद कर दोगे अपनी दुकान को भूके मर जाओगे खाने के लिए पैसा नहीं होगा कुछ नहीं होगा कुछ नहीं समझाएगा क्या करोगे लेकिन आप काट नहीं पाओगे आप करी नहीं पाओगे एक है कि हम प्यार करने की कोशिश करते हैं हम क्या कर रहे हैं अपनी जिंदगी में प्यार करने की कोशिश कर रहे हैं जितनी कोशिश करोगे आप प्यार से उतना ही दूर हो गए आप प्यार बन जाओगे बीच में आये प्यार बन जाओगे कोई आये तो सही आपको मारने के लिए आप उस पर भी प्यार आजाए, प्यार आजाए, ऐसा नहीं आप अपने आपको बचाओगे नहीं, बचाओगे, ऐसा नहीं उसको बचाने के लिए उसको मारोगे नहीं, मारोगे, लेकिन प्यार से नहीं, नफरत से नहीं, दीरे-दीरे होगा क्या, ऐसी स्टेज आ जाएगी आपकी जब चाहा करके भी आप अपने बारे में सोच ही नहीं पहोगे और आप इस दुनिया के भले के लिए बिना बदले में कुछ भी एक्सपेक्ट किये रत्ती भर भी रत्ती भर भी कुछ भी कर जाओ चलते हो रहा हूँ यह जो छीज है ना जिसकी मैं बात कर रहा हूँ इसके बारे में बात कर रहा हूँ अशराँ प्रहाँ अच्छ लुड़ोड़ ना झाल झाल